Assalamu alaikum, I am Aisha, welcome to my channel Learn to Lead. हम लोग international political economy में international political economy की theories discuss कर चुके हैं, mercantilism, economic liberalism और neo-marxism हमने discuss कर लिया है, अब हम imperialism और imperialism की theories पढ़ेंगे, dependence और interdependence को discuss करेंगे. तो पहले हम यह देखलेते हैं कि imperialism क्या होता है। देके imperialism का concept यह है, कि कोई भी जो strong state होती है, वो weaker states को influence करती है. अब यह influence किस-किस तरह को हो सकता है? यह influence यह होता है, कि वो politically influence कर सकती है, economically या socially. कोई भी stronger state जब politically, economically या socially किसी weak state को dominate करें, किसी weak state के पर अपना influence कायम करें इसको imperialism कहते हैं यह imperialism अब states किस तरह से कर दी है और कौन सा imperialism ऐसा है जो अभी practice हो रहा है या नहीं वो देख लेते हैं imperialism की तीन टाइप्स है colonialism, new colonialism और neo-neo-colonialism. Colonialism पहले पास में हुआ करता था अब आगे डिटेल में discuss कर लेंगे क्या मतलब है कैसे strong states weak states को capture कर रही होते हैं कैसे उनके और अपना influence बना रही होती हैं इसी तरह से फिर colonialism थोड़ा evolve हो तो एक नए तरीके से क्योंकि colonialism फिर माना नहीं जाने लगा, new an बन गी, इसके बात states में right to serve determination आगया, तो new colonialism का concept आगया, और currently जो colonialism, current form of imperialism जो है, new colonialism, ये practice हो रहा है, तो ये किस तरीके से हो रहा है, इसमें states को कैसा influence किया जाता है, ये देखते ह है, सबसे फहले है colonialism, कोलॉनियलिजम में क्या किया जाता है, कोलॉनियलिसम में कोई बी इक strong state किसी weak state को physically जा के capture करेगी, किसी weaker state की physically territory को जा के capture कर लेना, उसके ओ और कभशा जमा लेना, इसको कहते हैं, क्लॉनियलिजम, क्लॉनियलिजम की पाफ में बहुत सारी examples है, بριटिश कुलोनी सब कॉंटेनेंट भी रह चुका है पाकिस्तान इंडिया भी रह चुके है युनाइट सेट्स अफ अमेरिका पहले इंगलाड की कॉलोनी था तो इसलिए प्लोनियलिजम का मतलब क्या है कि फिसिकली जा कि किसी और की टरट्री को कैप्चर कर लेना वहां पर कब्जा क कोई साथ नेबरे कंट्री को एरिया है उसको अपने स्टेट में शामिल कर लेना अपने साथ अनेक्स कर लेना ये भी कोलॉनियलिजम में ही आएगा क्यूंकि ये भी फिजिकल कैप्चर करना ही है टेरिटरी को उसके इलावा इसमें जो डॉमिननट फॉर्म ऑफ पावर Decolonization के बाद start हुआ Decolonization जब World War II खतम हो गई उसके बाद states की decolonization start हो गई बहुत सारी states जो के UK की colonists थी वो की colonization में से निकलने लगी Pakistan इंडिया का saponet हो जाना और आजाद हो जाना एक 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 जामपल है 1947 से तब से ही decolonization start हो थी सबसे बहले decolonize subcontinent ही हुआ था तो decolonization हो गई जब तो उसके बाद UNQ के बन चुकी थी और अब states को colonize नहीं किया जा सकता था तो अब क्या हो रहा था अब colonization के नहीं form start होगी वो क्या के institutions बना रहो और institutions में अगयान powerful की जादा dominance होगी जब powerful की जादा dominance होगी तो वो weaker states को उनके पर influence करके उनको blackmail करके उन institutions के जरीए क्या कर पाएंगी अपनी बात मनवा पाएंगी उनको influence कर पाएंगी जाहे वो politically है जाहे वो economically है या जाहे वो socially है तो क्या होता था international organizations जैसे कि हमान पस UN की example है यून के नतर जो veto का power है जो permanent 5 members के पास है अब उन permanent 5 members के पास अथरीटी है कि कोई ऐसी कोई ऐसा फासला जो रहा होता है जो को veto करना चाहती है वो कर लेती है जो उनके उनके इंट्रेस में नहीं होता तो इस तरह से एन organizations के platform को जिस तरह से 2008 में India membership आजपना चाह रहा था, P sane 5 members में शामिल होना चाह रहा था तो China ने उसको शामिल नहीं होने दिया, China was a powerful state, weaker state को influence कर लिया, comparatively weaker state को. फॉर इस तरह से blackmailing के जरी रहिए किसी भी और state के ऊपर जो कायन करना चाहा जा रहा हो, states करती हैं, नियो कोलोनियलिजम के जरी है, इसमें सबसे जादर significant aspect जो होता है, वो political influence होता है, क्योंकि आप politically इस तरह का platform यूज कर रहे हो, बाकी states को politically अपने साथ मिला लेते हो, और अपने national interest को देखते हुए, दूसरी किसी पी state के उपर influence जो आप आजकल जो imperialism हो रहा है, वो neo-colonialism की form में हो रहा है, किस सहा से आप weaker state को economic influence में लेके आजो, weaker state को economically influence करो, weaker state को economically help out करो, उसको aid दो, और मतले में आप क्या करो, उनके political, social और economic domains को control कर लो, इसमें सबसे जादा powerful tool जो होता है, वो economy होता है, अभी currently अगर हम लोग देखें, तो economy की ही game है, और जो कोई भी आपको economically help out कर रहा है, जो जिसी state को उस state को फिर donor state की बात माननी पढ़ रही होती है, बहुत सरी policies माननी पढ़ रही होती है, recent example गुजरी थी, जो हम लोग ने देखा, कि Saudi Arab Pakistan को aid देता है, और उससे पहले, कुछ अरसा पहले ही Saudi Arab ने Pakistan को aid भी दी और deferred payments के उपर oil भी दिया, और बदले में कहा के कौरल Ampur summit में आपने शामिल नहीं होना, तो announce किये हुए उसे बावजूद हम लोग नहीं शामिल हो पाए, क्यों जारी सी बात economically influence करके उसके बाद हमारे political decisions को influence किया गया, और इसी तरह से कैरी लूगर बेल की example ले ले लें, IMF की ले लें, IMF को यूज करते हुए, हमारे बहुत सरे decisions ऐसे इनको United States of America influence कर रहा होता है, तो इस तरह से currently, current form of colonization ये है, current form of imperialism ये है, कि किस तरह से states को economically trap करके उसके बाद उनसे decisions दिलवाय जाते हैं, कि वो decisions लिये जाएं, जो stronger state की मर्जी के decisions होते हैं, imperialism की दो theories है, dependency और interdependency, उन दोनों को study कर लेंगे अगले lecture में, और I hope कि imperialism का concept आपको समझ आ गया होगा, अगर कुछ समझ में नहीं आया तो comment section में आ पूछ सेकते हैं, और अगर अगर अभी तक मेरे सब्सक्राइब नहीं किया, तो subscribe कर लीजे, और notification icon को press कर लीजे, ता कि हर नही आने वीडियो का और आपको ही उसका benefit हो सके, that was all for today, thank you, Allah Hafiz